नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, होली के दिन एक चीज जरूर खा लेना, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। दोस्तों, बस कुछ ही दिनों बाद होली का त्योहार पूरे देश में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाएगा। दोस्तों, रंगों का ये त्योहार खुशियां लेकर आता है और हम सभी को इस त्योहार को बड़े ही धूमधाम से मनाना चाहिए। दोस्तों, इस त्योहार में होली की पूजा होती है और उसके बाद Holikadahan होता है। मित्रों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Holikadahan के साथ ही नकारात्मक शक्तियों का अंत हो जाता है। हालांकि Holikadahan से पूर्व कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि तब तक नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव रहता है। Holikadahan के अवसर पर कुछ कार्यों को करने की मनाही होती है, तो कुछ कार्य सभी को करने की बात कही जाती है। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं कि Holikadahan पर क्या करें और क्या ना करें। साथ ही दोस्तों, आपको ये भी बताएंगे कि हमें होली में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। साथ ही मित्रों, आज के इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि होली के दिन अगर आपने ये एक चीज़ खा ली तो यकीन मानिए पूरे साल आपके घर जमकर पैसा आएगा और Laxmi माता आप पर मेहरबान रहेगी। तो मित्रों, ये सब जानने के लिए आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलिए अब शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो। सबसे पहले दोस्तों, वीडियो में जानते हैं कि Holikadahan पर क्या करें। दोस्तों, Holikadahan की शाम को होलिका की पूजा में जरूर शामिल होना चाहिए। Holikadahan के समय आप अग्नि में गेहूं, मटर और अलसी डालें। गेहूं की बालियां आग में सेंक कर खाने से सेहत अच्छी रहती है। वहीं दोस्तों, Holikadahan से पूर्व परिवार के सदस्यों को उपटन जरूर लगाना चाहिए। उसके अवशेष को होलिका की अग्नि में डाल देना चाहिए। धार्मिक मान्यता है कि ऐसा करने से नकारात्मकता दूर होती है और लोग निरोगी रहते हैं। वहीं होलिका पूजा के समय अपना मुख पूरब या उत्तर दिशा में रखना चाहिए। होलिका पूजा में शामिल होने से सुख समृद्धि एवं शक्ति में वृद्धि होती है। Holikadahan पर अपनी राशि के स्वामी ग्रह से जुड़ी हुई वस्तुओं का दान करना चाहिए। आइए दोस्तों, अब इस वीडियो में जान लेते हैं कि Holikadahan पर हमें क्या नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं।
सबसे पहले शास्त्रों में बताया गया है, Holikadahan के समय अपने सिर को खुला ना रखें। Holikadahan वाले दिन सड़क पर पड़ी हुई वस्तुओं को नहीं छूना चाहिए, क्योंकि इस दिन लोग तंत्र मंत्र के कार्य करते हैं। Holikadahan के दिन मांस मदिरा का सेवन ना करें। आज के दिन काले या नीले रंग के वस्त्रों को पहनने से बचना चाहिए। इनको नकारात्मकता का प्रतीक माना जाता है। जिनकी एक ही संतान हो, उनको Holikadahan के लिए अग्नि प्रज्वलित नहीं करना चाहिए। वहीं जिन लोगों का विवाह साल भर के अंदर में हुआ होता है, उनको Holikadahan की आग नहीं देखनी चाहिए। कहा जाता है होलिका अपने प्रेमी से फाल्गुन पूर्णिमा से विवाह करने वाली थी, लेकिन वह जलकर मर गई, जिससे उसका विवाह नहीं हुआ। इस वजह से नवविवाहित जोड़े को Holikadahan में शामिल होने से मना किया जाता है। आइए दोस्तों, वीडियो में अब जानते हैं कि Holikadahan के दिन भूल कर भी हमें कौन सी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। मित्रों, Holikadahan के दिन सफेद चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। सफेद चीजों में नकारात्मक ऊर्जा जल्दी प्रवेश कर जाती है। दूध, दही, चावल का सेवन करने से नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ जाता है। मित्रों, इस दिन कच्चे खाने से परहेज भी करना चाहिए। और दोस्तों, वीडियो के अंत में जानते हैं कि होली के दिन वे कौन सी चीज है जिसे खाने से पूरे साल Laxmi माँ हम पर मेहरबान रहती है। आइए जानते हैं। मित्रों, Holikadahan के दिन गेहूं और गुड़ से बनी रोटी का सेवन करना बहुत ही शुभ माना गया है। इस दिन होलिका की पवित्र अग्नि में सेकी गई रोटियों का सेवन करना भी शुभ माना गया है। तो यकीन मानिए, अगर आप भी गेहूं और गुड़ से बनी रोटी Holikadahan के दिन खा लेते हैं तो पूरे साल आपके घर जमकर पैसा आएगा और कभी भी पैसों और रुपयों की घर में दिक्कत नहीं होगी। Laxmi माँ आप पर मेहरबान रहेगी और कुबेर जी के खजाने आपके लिए खुल जाएंगे। तो मित्रों, आप लोग भूल कर भी ये गलती ना करें और Holikadahan के दिन गेहूं और गुड़ से बनी रोटी जरूर खाएं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हम आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद जरूर आई होगी। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।